पापा कारपेंटर थे तो लाइफ कौन सी फाइव स्टार वाली होती। बाप बेटे साथ में दारू पी रहे हैं। सबको पता चलता है कि मम्मी को ब्रेन ट्यूमर है, वो भी लास्ट स्टेज का। अब सब ब्लैंक हो गई, जमीन खरीद ली यूट्यूब के पैसे से, बुलेट खरीद ली। हम धीरे धीरे उसको ग्रो कर रहे थे, ग्रो कर रहे थे, चल रहा था, चल रहा था, चल रहा था। एक मिलियन हमारे क्रॉस हुए। एकदम ही क्या होता है, यूट्यूब चैनल ही डिलीट। जब मैं छोटा था और आंगन में खाना खा रहा था, मम्मी खाना दे रही थी और मैं खा रहा था। खाते खाते एकदम ही मतलब ढोल ताशे की आवाज़ आने लग गई। और फिर मैं तो बड़ा अलग टाइप का था, मैं तुरंत खाना छोड़ के घर से बाहर भगा और देखा ढोल बज रहे हैं, नाचने लगा। सारे स्टेप मेरे जितने भी थे मैंने ढोल के सामने निकाल दिए। लेकिन मैं नाच रहा हूँ, नाच रहा हूँ, ठीक है, लेकिन नाचते नाचते मैं देख रहा हूँ ना, ये जो आसपास है मेरे लोग मेरे को अलग नज़र से देख रहे हैं। मैं नाचते नाचते ये भी सोच रहा हूँ कि ये लोग क्यों नहीं नाच रहे। फिर फाइनली मैंने उनसे बोल ही दिया, नाच क्यों नहीं रहे हो? बोला, इतने में तो मेरे कान के पीछे एक चाटा पड़ गया तेज से। मैंने पीछे देखा, मैंने मम्मी, तब जाके पता चला मुझे कि वो जो जिसमें मैं नाच रहा हूँ ना, जिस ढोल की आवाज पे, वो सौ साल की बुढ़िया की अर्थी जा रही थी। अगर आप थोड़ा बहुत मेरे को पहचान रहे हो तो मैं बता दूं, मैं वही mangru हूँ, मसला तसला वाला। आपका क्या मसला है? मेरे पास मसला नहीं, तसला है, जिसकी वीडियो पे 100-100 मिलियन व्यूज भी जाते हैं आप लोगों के प्यार के वजह से। मतलब मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, मैं आपको बता दूं, बाढ़ बख्तियारपुर से। वहाँ पे हमारा ठीक ठाक परिवार था, मतलब हम घर में टोटल आठ मेंबर थे, आठ मेंबर, पांच बहन, एक मैं, मम्मी और पापा। मेरा बचपन का जीवन वैसे ही गुजरा है जैसे बिहार के एक गरीब परिवार के गरीब बच्चे का गुजरता है वैसे ही। पापा कारपेंटर थे तो लाइफ कौन सी फाइव स्टार वाली होती। पापा ऐसे खिल खिलौने वगैरह बनाते थे, तो क्या है वो बनाते थे और हम लोग क्या है वो मेला लगता था गांव में, मेला लगता था तो हम क्या है मेले में जाके उसको बेचते थे। ठीक ठाक परिवार चल रहा था, लेकिन क्या है कि एक टाइम के बाद ना वहाँ पे भी मतलब काम मिलना बंद हो गया, काम नहीं मिला, ठीक है, लेकिन घर का वो जो परिवार है उनका पेट भी पालना है। तो एक दिन मम्मी और पापा ने बैठ के डिसाइड करा कि आप ना एक काम करो कि दिल्ली जाके देखो, वहाँ पे भी हमारा कुछ परिवार है कि वहाँ कुछ हो सके। तो पहले पापा आए दिल्ली, उसके बाद फिर क्या है धीरे धीरे करके पूरा परिवार आ गया। दिल्ली समझ में ही नहीं आ रही है मेरे को, यहाँ कह रहे अंकल आंटी, मेरे को समझ नहीं आ रही क्या है अंकल आंटी। मैं कभी आंटी को ही अंकल कह रहा हूँ, अंकल को ही आंटी कह रहा हूँ, यहाँ मुझे समझ ही नहीं आ रहा। मैं यहाँ देख रहा हूँ कि खुलेआम दारू पी रहे हैं, ये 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 बुढ़िया आंटी भी दारू पी रही है, अंकल भी दारू पी रहे हैं, ठीक है यार ये सब, वो बाप बेटे साथ में दारू पी रहे हैं। मैं कह रहा ये क्या दिक्कत है, यहाँ क्या लफड़ा है। फिर मैंने ना एक दिन मम्मी को ऐसे रात में बैठ के आराम से मैंने पूछा ये कि ये क्या है यहाँ का, ये सब लोग इनको शर्म वरम नहीं आती क्या, ये सब साथ में ये दारू पी रहे हैं, क्या है, क्या लफड़ा है। फिर मेरे को पता चला कि वो दारू नहीं, एक रुपए के वाली जो पानी की थैली होती है ना, पानी पीते हैं वो, क्योंकि जिस थैली में यहाँ पे पानी मिलता है ना एक रुपए की थैली में, सेम उसी थैली में बिहार में शराब मिलता था। जब दिल्ली भी बहुत मुश्किल है, दिल्ली भी आसान नहीं है। यहाँ पे क्या है कि बहुत छोटा कमरा मिला हमको और उसमें हम आठ लोग, आठ लोग कैसे रहे, फिर भी गुजारा कर रहे थे, ठीक है। एक दिन तो ऐसा हुआ कि मतलब खाओ पी के, मतलब हम आराम से खा के सो गए थे हम सब। रात के एक बजे के करीब बारिश होना स्टार्ट हुआ होगा। तो हमारा जो घर था ना, जो रोड था, रोड भी क्या थी वो मतलब ऐसी टूटी फूटी थी। रोड से तीन तीन फुट या साढ़े तीन फुट नीचे होगा। घर में एकदम ही पानी भर गया, हम सब सो रहे हैं और पानी एकदम भर गया है। ऐसे एकदम ही सब उठे और सब आधा तो गीला हो गए, ठीक है। उसके बाद क्या है कि जितने भी राशन वगैरह थे सब बर्बाद हो गए। था वो छोटा ही सामान, लेकिन उस वक्त हमारे लिए वो बड़ा सामान था कि बड़ी मुश्किल से वो जुटाया था, क्योंकि पापा तो यहाँ दिल्ली आके कारपेंटर का काम कर ही रहे थे, लेकिन मम्मी भी काम करती थी, मम्मी भी काम करती थी, एक्सपोर्ट कंपनी में काम करती थी। उनकी सैलरी यही कुछ तीन हजार बत्तीस सौ के आसपास हुआ करती थी। एकदम ही मतलब हमारे मतलब हमारे पूरे घर वालों की ज़िंदगी में एक अलग ही चेंज आ जाता है। सबको पता चलता है कि मम्मी को ब्रेन ट्यूमर है, वो भी लास्ट स्टेज का। ये सुनते ही ना मतलब पैरों तलों ना मतलब एकदम जमीन हट गई, समझ ही नहीं आ रहा है। इतने पैसे भी नहीं थे हमारे पास कि उनको अच्छे अस्पताल में इलाज करा सके। तीन चार दिन के अंदर एकदम ही असर पता चला, एकदम ही असर कैसे कि क्या हो रहा था उनको कि मतलब ना किसी को पहचान ही नहीं रही थी, घर में किसी को पहचान नहीं रही थी। कोई भी बात है ना, जैसे कहीं से भी उठा दे रही थी। उन्होंने लाइफ में कभी किसी से कोई बात करी होगी, कभी भी किसी को ऐसे बोल रही है, उनको ये भी नहीं पता है कि वो शादीशुदा हैं, मेरे को नहीं पहचान रही कि मैं उनका बेटा हूँ। उनका मतलब हालत बहुत ज़्यादा ऐसा खराब हो गया था। हमको समझ ही नहीं आ रहा है क्या करे, करे तो करे क्या, पैसा हो तो बढ़िया इलाज भी करवाएं। तो जो भी थोड़ा बहुत मतलब आस पास आस पड़ोस से पैसा लेके जैसा भी सरकारी हॉस्पिटल में ले गए, तो ये वाले हॉस्पिटल उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वो वाले हॉस्पिटल उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं। फिर एक दो दिन बाद क्या है कि उनकी देहांत हो गया। फिर उसके बाद क्या है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा किसी को क्या हो गया, क्योंकि हम दिल्ली आए थे, दिल्ली आए थे, सोचा था यहाँ कुछ होगा, थोड़ा सा फाइनेंशियली ठीक हो जाएंगे हम लोग। वो जो पीरियड था ना हमारी लाइफ का, बड़ा चेंजिंग था। उसके बाद क्या है कि सरकारी स्कूल में दाखिला हुआ, वहाँ से ट्रांसफ़र हो गया। और सरकारी स्कूल के तो अलग ही चोचले होते हैं, उसकी बहुत अलग कहानी होती है। अब वहाँ पे क्या है कि पढ़ रहे हैं, ठीक ठाक चल रहा है, अब मतलब थोड़ा सा सेटल होने लग गए। मतलब बहन तो वापस गांव थे, पापा दिल्ली थे, मैं भी दिल्ली था, मैं दीदी जीजा के पास था।
ठीक है, दिल्ली में ही। तो यहाँ पे क्या है कि सब चल रहा है। अब मैंने एक साल देख लिया कि मैंने देख लिया ना, अच्छा ये क्या है, ये लोग ना एनुअल डे पे ऐसे ये करते हैं, डांस वगैरह करते हैं, खूब तालियां वगैरह बजती हैं और लोग इनको सही हाथ वाथ मिलाते हैं। मेरे मन में ऐसे ख्याल आया कि क्यों ना हम करें ऐसा। वो जो तीन चार दोस्त थे ना, वो भी मेरी तरह थे, तो हमने ऐसे मिलके आपस में डिस्कशन करा क्यों ना हम भी एक ऐसा करें कि एक ऐसे बनाए, फिर उसका नाम रखेंगे मस्ती की पाठशाला, ठीक है, पीरियड बंक हो जाएगा। अब हम उसको डेली प्रैक्टिस पे जाते थे, करते थे, मजा आता था, सर जी को भी मजा आ रहा है, हमको भी मजा आ रहा है, और जो वहाँ देख रहे हैं उनको भी मजा आ रहा है। और वो प्ले था, वो मतलब मैं ऐसा कहूँगा वो हमारी लाइफ का ना चेंजिंग प्ले था। टीवी पे ऐसे ही देख रहा था, मैं देख रहा था, थोड़ा सा ऐड देखा, बस थोड़ा सा देखा मैंने the great Indian laughter challenge का कि हाँ ऑडिशन होने वाले हैं। मैंने तुरंत दोस्त से नेट पे सर्च मारा ऐसे कैसे क्या होता है इसका, फिर उसने तुरंत रजिस्टर करा, रजिस्ट्रेशन करवाया, फिर हम वहाँ गए the great Indian laughter challenge में, अक्षय कुमार का शो था। अब वहाँ पे गए तो वहाँ तो बहुत खुश खुश होके गए एकदम, चलो बढ़िया हो जाएगा ये वो। वहाँ गए तो वहाँ तो अलग ही दुनिया देखने को मिल रही है। ये बंदा है, ये टीवी एक्टर है, ये पचास एक्टरों की अकेले आवाज निकालता है, इसने मूवी में काम करा हुआ है। समझ ही नहीं आया भाई कहाँ आ गए हम। कह रहा भाई ये तो कुछ चीज ही नहीं है, हम बहुत छोटे हैं, हम हमारे लायक नहीं है, ये नहीं कर पाएंगे हम ये सब। फर्स्ट राउंड वहां क्लियर करा था, सेकंड राउंड में हम फेल हो गए, फेल हो गए, लेकिन फिर वापस आए, फिर उसके बाद एक दो परफॉर्मेंस और करे, वो वहां एकदम सही, यहाँ पे एकदम सही जा रहा है लेकिन वहां पे ना नहीं जा रहा है। फिर उसके बाद क्या है, इंडियाज गॉट टैलेंट में भी ट्राई करा, वहां पे भी फेलियर हुआ, वहां पे भी कुछ नहीं हुआ स्कूल में। लेकिन हमारे सर जी थे, एक ड्राइंग टीचर थे, वो, वो मतलब यूट्यूब कर रहे थे, वो ड्राइंग टीचर थे लेकिन वो यूट्यूब मेरे से बहुत पहले से कर रहे थे और यूट्यूब से वो बहुत अच्छा कमा रहे थे। मतलब उन्होंने जमीन खरीद ली यूट्यूब के पैसे से, बुलेट खरीद ली, बहुत सारी चीजें खरीद ली, लेकिन वो आर्ट फील्ड से थे, है ना, तो उन्हें समझ था कि ये लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, इसको आगे कैसे बढ़ा सकते हैं। एक दिन ऐसी क्लास में ऐसे पीरियड चल रहा, वो मेरे सर जी से उन्होंने बात करा कि उस लड़के को भेजना, उस लड़के को, हाँ, तो उन्होंने भेजा मेरे को और वो मेरे को बाहर कह रहे हैं कि आप लोग तो अच्छा करते हो, आप यूट्यूब पे काम करोगे? मैंने कहा यूट्यूब क्या? तो उन्होंने कहा यूट्यूब ऐसे ऐसे ये है। मैंने कहा ठीक है सर, मैं बिल्कुल काम करूंगा, आप बताओ। कह रहे आप कल आ जाओ मेरे घर, है ना। फिर वहां पे उन्होंने ऑडिशन वगैरह ऐसे लिए और प्रैक्टिस करा। फिर उन सर के साथ मैंने काम स्टार्ट कर दिया। मेरे मोहल्ले में बहुत सारे यूट्यूबर थे, मैं सबके साथ काम करता। मेरे को चाहे ऐसे खड़े होके वो देख देखना ही पड़े ना उनको कि हाँ ऐसे, तो बस मैं देखता था, चाहे स्टैंड उठाना पड़े, कैमरा चलाना पड़े पड़े जो भी, मैं उनके साथ जाता जरूर था शूट पे। क्योंकि उसके बाद ना मेरा ये माइंड सेट हो गया था, ये पक्का मेरा माइंड का विजन क्लियर हो गया था कि आज से मैं जो भी करूंगा इसी लाइन में करूंगा। अगर मैं सक्सेस हो जाता हूँ तब भी इसी लाइन में रहूंगा, फेलियर भी हो जाता हूँ तो भी इसी लाइन में। मैं कोई सरकारी नौकरी नहीं, इधर उधर कुछ ट्राई नहीं करूंगा। एक आदमी होता है ना जो जैसे सोचता है कि आ, मतलब डिग्री वगैरह कर लेता हूँ, अगर इसमें नहीं हुआ तो कोई साइड ऑप्शन सरकारी नौकरी ढूंढ लूंगा। मेरे माइंड में कभी भी ऐसा कोई विजन आया ही नहीं कि मैं ऐसे सोचूं भी कि मैं सरकारी नौकरी करूंगा, कभी नहीं आया। हमारा यूट्यूब चैनल बना, हम धीरे धीरे उसको ग्रो कर रहे थे, ग्रो कर रहे थे, चल रहा था, चल रहा था, चल रहा था, एक मिलियन हमारे क्रॉस हुए, मतलब चारों तरफ खुशी का माहौल बहुत बढ़िया है। एकदम ही एकदम ही क्या होता है, यूट्यूब चैनल ही डिलीट। अब सब ब्लैंक हो गए, क्योंकि यूट्यूब चैनल एक मिलियन का डिलीट होना हम सबको तो पता है कैसे लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारे घर का कोई सदस्य खत्म हो गया। इतने मतलब इतने सालों से हम मेहनत करे जा रहे हैं, कंटिन्यू करे जा रहे, करे जा रहे हैं। और सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ को मैं सोशल मीडिया को ऐसी चीज़ मानता हूँ ना मैं कि इस पे ना आप प्रॉपर डिपेंड नहीं हो सकते हो। इस पे क्या है, कुछ टाइम में तो आप पे इतना ही आ जाएगा, कुछ कहने का नहीं, कुछ टाइम में आएगा ही नहीं, और प्रॉपर डिपेंड नहीं हो सकते हो। फिर हमारा चैनल तो डिलीट ही कर दिया यूट्यूब ने। क्या हुआ था कि कुछ गाइडलाइंस थी, हमें उतना नहीं पता था, उसका उल्लंघन हो गया, जिस कारण से यूट्यूब ने डिलीट कर दिया। और यूट्यूब ने भी बिना वार्निंग के डिलीट कर दिया था हमें, है ना। एटलीस्ट स्ट्राइक मारते तो हमें समझ में आ जाता हम क्या गलती कर रहे हैं, उसके बाद आप ये, क्या है ये डिलीट कर दो तो हमें समझ में आएगा कि चलो उन्होंने स्ट्राइक मारा था, हमें नहीं आया समझ में, फिर उन्होंने डिलीट कर दिया। लेकिन अभी क्या है कि इतनी ज़्यादा यूट्यूब पे मतलब इतने ज़्यादा क्रिएटर हो गए हैं, हर गली में पांचवा या छठा लड़का आपको क्रिएटर ही मिल जाएगा। इतनी ज़्यादा सोर्स बढ़ गए ना, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो गया, तो यूट्यूब भी है कि ज़्यादा वार्निंग वगैरह नहीं, तुरंत ऐसे स्ट्राइक दे के, मतलब स्ट्राइक भी बहुतों को नहीं दे रहे हैं, ऐसे डिलीट कर दे रहे हैं। इतने सारे मेल करने के बाद फाइनली हमारा चैनल वापस आ गया। फिर मतलब खुशी का माहौल था तो अच्छा था, चलो मेहनत हमारी बर्बाद नहीं गई। यूट्यूब तो हमारा चल रहा था, यूट्यूब के साथ साथ क्या है इंस्टा भी थोड़ा ग्रो हो रहा था। लेकिन जो हमारे हमें मेन हाइप मिली ना, मतलब पहले मेरा वीडियो हुआ था वायरल, जेब कतरे वाला वीडियो वायरल हुआ था, आपको पता नहीं, आपको यही पता होगा कि मेरा जो वीडियो वायरल हुआ है तसला मसला वाला, तसले मसले से पहले मेरा जेब कतरे के ऊपर वीडियो वायरल हुआ है। उसका क्या कॉन्सेप्ट रखा था ना हमने, उसका कॉन्सेप्ट ये रखा था हमने कि जैसे कि कोविड के वक्त हर कोई सोच रहा था कि यार वो जो डेली कमाते हैं उनका क्या हो रहा होगा, वो जो रेडी चलाता है उनका क्या हो रहा होगा, ऑटो वालों का क्या हो रहा होगा। लेकिन ना आपको गलत लगेगा, लेकिन हाँ हमने ये सोचा कि यार जेब कतरों का क्या हो रहा होगा, जेब कतरों का भी तो कुछ, एक तो उनकी रोजी रोटी भी गई ना, तो वो कॉन्सेप्ट निकाला, फिर वो चला। भाई थे एक हमारे, तो मतलब हमने साथ में मिलके करा और वो कॉन्सेप्ट निकाला और वो वायरल, फुल्ली वायरल, मतलब बड़े बड़े स्टारों ने उसको अपने स्टोरी पे लगाया। अब इसके बाद फिर क्या हुआ, अब अर्निंग आना स्टार्ट हो गया, धीरे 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 अर्निंग आना स्टार्ट हो, होने लगा। तो जितने लोग थे, कुछ लोग तो जॉब कर रहे थे, फिर उन पे बजट आने लगा तो उनकी जॉब छुटवाई पहले हमने, है ना।
बाकी लोगों के पास पैसे आने लगे। तो क्या है, जब पैसे आने लगता है ना तो जो जिसके फैमिली वाले सपोर्ट नहीं कर रहे होते, फिर उनकी फैमिली वाले भी सपोर्ट करने लगे। फिर फैमिली वाले समझ गए चलो यार ये जो कर रहा है ना इसमें है पैसा तो है और ये कर लेगा, कुछ ना कुछ इस इस लाइन में कर लेगा, इतना ये इसमें लगा ही रहता है तो चलो ठीक है। अब पैसा वगैरह ठीक ठाक आने लगा। उसके बाद क्या है कि फिर दोबारा वो वायरल हुआ नॉर्मल। उसके बाद जब तसला मसले वाले वीडियो वायरल हुई तब तो समझो आग लग गया एकदम आग पूरे मोहल्ले में, पूरे मतलब एरिया में, मतलब मेरे को लगता है इंडिया में ज्यादातर लोगों ने वो वीडियो देखी ही होगी, पूरा आग लग गया। वो उस वीडियो की मैं कहानी बताऊं, मैं जब शूट करने गया भी था ना वो वीडियो, तो गाड़ी की डिग्गी में बैठ के गया था ताकि मेरे को वो फील वो वाइब आए। तो देखो अगर आपके भाई का यूट्यूब और इंस्टा का वीडियो अगर अच्छा चले, मतलब दोनों जगह अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स आ जाता है, तो डेढ़ से दो लाख के आसपास अर्निंग कहीं नहीं गई, मतलब सही अर्निंग आ जाती है। लेकिन इसके पीछे मेहनत भी बहुत लगती है, मेहनत के बाद ही ये अर्निंग मिल पाती है। आजकल के जो यूथ हैं उनमें पेशेंस नहीं है, वो क्या है चार पांच वीडियो डालते हैं फिर कहते हैं यार व्यूज ही नहीं आ रहे यार, समझ ही नहीं आ रहा, लाइफ लाइफ एकदम बर्बाद हो गई है। मैंने चार पांच वीडियो डाली है, वो कह रहा व्यूज नहीं आ रहे। इधर हमने कम से कम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ वीडियो डालने के बाद हमें ये रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो आजकल के यूथ के लिए मैं बस एक ही चीज कहना चाहूंगा कि इस लाइन में अगर आपको आना है तो पहले खुद से ऐसे डिसाइड कर लो कि क्या सही में मेरे को यही करना है। जरूरी नहीं है कि कॉमेडी ही सिर्फ और सोशल मीडिया पे होती है, नहीं, आप जिस फील्ड में भी काम करते हो उस फील्ड का वीडियो आप डाल के इधर फेमस हो सकते हो, लेकिन अलग अंदाज होना चाहिए उसको दिखाने का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, तुम्हारा भाई सिर्फ अभी तेईस साल का है और मैंने बहुत दुनिया देखी है, जैसा आपने अभी वीडियो में देखा। और मैं अभी भी यही कहना चाहूंगा, ये मेरा अभी अंत नहीं है, ये तो बस अभी शुरुआत है, अंत अभी बाकी है मेरे दोस्त।
इसने इसने ढेर सारा इंस्पायरिंग स्टोरी एक से एक बढ़ के Bihari के एकरा पर देखेला मिलतो, जेकर नाम है josh talks bihar। तो जोश टॉक बिहार के भाई बढ़िया से सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर ले हूँ, घंटा उंटा दबा दे हूँ कि नोटिफिकेशन आते रहे। अरे जब मन होले उदास तो खोल लेल की जोश टॉक बिहार, ओकर बाद देखल की मन के तरोताजा कैलके, एकदम मोटिवेशन लेलके, काम शुरू कैलके, सफलता कैसे नहीं मिलते, एकदम मिलते, झंडा गाड़ देबो।